Hello friends, welcome to government job information. तो फ्रेंड्स, न्यू NOTIFICATION आउट हुआ है Odisha subordinate staff selection commission की तरफ से। तो चलिए इस जॉब का अबाउट हम लोग डिटेल्स जानते हैं। और डिटेल्स जानने से पहले अगर इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए देन इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, बिकॉज मैं आपके लिए गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड कंसिस्टेंटली NOTIFICATION लाते रहता हूँ। तो चलिए इस जॉब का अबाउट हम लोग डिटेल्स जानते हैं। तो देखिए, name of the post Odisha subordinate staff selection commission laboratory technician online form 2021। Okay, और इस वैकेंसी को पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को इसको पोस्ट किया गया था, बट अभी लेटेस्ट अपडेट एक ग्यारह एक बारह दो हज़ार इक्कीस को इसको लेटेस्ट अपडेट किया गया है। और TOTAL VACANCY इसमें वन थाउजेंड है। TOTAL VACANCY इसमें वन थाउजेंड है, एक हज़ार है। और इम्पोर्टेंट डेट्स देखते हैं। तो देखिए, आप इस फॉर्म को एक बारह दो हज़ार इक्कीस से आप इस फॉर्म को APPLY कर सकते हैं और इक्कीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक आप इस फॉर्म को APPLY कर सकते हैं। अब आते हैं क्वालिफिकेशन। तो देखिए, इस फॉर्म को APPLY करने के लिए टेन प्लस टू होना चाहिए। Okay, D M L T होना चाहिए, diploma medical laboratory technician, bachelor medical laboratory technician M L T qualification होना चाहिए। अगर ये चारों में से आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशन है देन आप इस फॉर्म को APPLY करने के लिए एलिजिबल हैं। वैकेंसी डिटेल्स देखिए, पोस्ट नेम LABORATORY TECHNICIAN और TOTAL VACANCY इसमें वन थाउजेंड है। ओके, अब देखते हैं एज लिमिट। तो देखिए, इस फॉर्म को APPLY करने के लिए मिनिमम एज ट्वेंटी वन होना चाहिए और मैक्सिमम थर्टी टू होना चाहिए। अगर आपका एज ट्वेंटी वन टू थर्टी two के बीच में हो रहा है देन आप इस फॉर्म को APPLY करने के लिए एलिजिबल हैं और एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा as per the rules. S C, S T, S B, S E, B C women category को फाइव ईयर का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। ओके, अगर आप ये सारे कैटेगरी से बिलोंग करते हैं देन आपका एज इक्कीस से सैंतीस के बीच में हो रहा है देन आप इस फॉर्म को APPLY करने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, अब हम लोग देखते हैं सैलरी कि इसमें सैलरी कितना मिलने वाला है। इसमें सैलरी देखिए, लेवल सेवन का सैलरी रहेगा। इसमें आप लोग का बहुत अच्छा सैलरी है। इनिशियल सैलरी आप लोग का पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर के इक्यासी हज़ार एक सौ तक आप लोग का सैलरी रहेगा। ओके, इक्यासी हज़ार एक सौ तक आप लोग का इनिशियल सैलरी रहेगा इसमें। तो इसमें आप लोग का सैलरी के लिए किसी भी तरह का इश्यू नहीं है। और सैलरी का आप लोग को प्रॉब्लम है देन आप डिपार्टमेंटल एग्जाम दे करके आप प्रमोशन ले सकते हैं इस सर्विस में। ओके, या फिर आप अपने एक्सपीरियंस के थ्रू इसमें आप एक्सपीरियंस के थ्रू आप अपने प्रमोशन ले सकते हैं अपने पोस्ट से। ओके, अब एग्जामिनेशन पैटर्न देखते हैं। तो देखिए, एग्ज़ाम जो है आप लोग का एमसीक्यू होगा, एमसीक्यू एग्जामिनेशन होगा और हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखिए, question on the subject as per the syllabus of diploma in medical laboratory technician technology. फिर आप लोग को सिक्सटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, साठ क्वेश्चन आप लोग को पूछे जाएंगे और जो कि साठ मार्क्स कैरी करेगा। ओके, Question based on the practical skill to assess the real practical skill of the candidates. तो देखिए रियल प्रैक्टिकल से आप लोग को क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 25 क्वेश्चन जो कि 25 मार्क्स कैरी किया जाएगा। Okay, arithmetic of H S C standard से आप लोग को 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 10 मार्क्स कैरी करेगा। और English of H S C standard से 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि पा-, 5 मार्क्स कैरी करेगा। ओके, और एग्ज़ाम आप लोग का टोटल एग्ज़ाम में आप लोग को 2 घंटा का टाइम दिया जाएगा। ओके, और देखिए minimum qualifying mark for S C S T P W D ex serviceman and sport candidate shall be 30%। तो यहाँ पर आप लोग का कटअप भी क्लियर कर दिया गया है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स 30% होना ही चाहिए। ओके, थर्टी, 30% मार्क्स होना चाहिए किसके लिए, S C S T P W D ex serviceman and sports candidate के लिए। Okay, and the minimum, the minimum qualifying marks for candidates, okay, and other than S C S T P W D ex serviceman and sports candidate shall be other than S T S C P W D ex serviceman sport candidates को, अ, छोड़ करके बाकी जितने भी कैटेगरी हैं सबको 35% लाना मैंडेटरी है। Okay, syllabus of examination, a standard syllabus and the subject and subject for examination will be as per the syllabus of diploma in medical laboratory technology. तो सिलेबस आप लोग देख चुके हैं कि आप लोग के ब्रांच में ही पूछा जाएगा। जो डिप्लोमा कर चुके हैं उनके अकॉर्डिंग उन वो तो अपने ब्रांच को ही स्टडी करके ये क्लियर कर सकते हैं। और 10+2 जो लेवल के हैं स्टूडेंट्स वो इसका सिलेबस को स्टडी कर लें, या फिर जो बैचलर्स के हैं वो भी इसको स्टडी कर लें। Okay, there will be a written test only. यहाँ पर सिर्फ रिटन एग्जामिनेशन होगा and the pattern of the examination will be M C Q, M C Q based होगा। Okay, and then the O M R sheet, O M R sheet में and there will be negative mark. तो देखिए अगर आप एक क्वेश्चन अगर गलत करते हैं, ओके, तो आप लोग को 0.25 का आप लोग को पेनल्टी लगेगा, वन बाई फोर्थ का। ओके, और आप लोग का जो सिलेक्शन है वो आप लोग का रिटन एग्जामिनेशन के थ्रू आप लोग का रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पे मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। ओके, और एक्सपीरियंस के थ्रू, रिटन एग्जामिनेशन और एक्सपीरियंस के थ्रू, एंड देन आप लोग का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आप लोग का फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा एंड मेरिट लिस्ट के बाद आप ज्वाइनिंग ले सकते हैं। ओके, तो आई होप आप लोग को इस जॉब के रिगार्डिंग क्लियर हो गया होगा। और स्टिल किसी भी तरह का अगर डाउट रहता है देन आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इस फॉर्म को APPLY करने के लिए इंटरेस्टेड है देन इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इस फॉर्म को APPLY कर सकते हैं। और अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल लगा देन इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्सों में भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस फॉर्म को APPLY कर सके और इसके अबाउट जान सके। और तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।